Hello everyone, good morning all of you. नमस्कार सभी को। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो चलिए आज के सेशन में हम लोग Indian Economy से संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट को डिस्कशन कर रहे थे। तो आज के सेशन में हम लोग बजट एंड Fiscal Policy से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट डिस्कशन करेंगे, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ से पूछे जाते हैं, पूछे जाने की संभावना भी रहते हैं किसी भी एग्जामिनेशन के लिए, कॉम्पिटिटिव में स्टेट पीसीएस हो, एसएससी, रेलवे, ठीक है ना, या डिफेंस। तो चलिए स्टार्ट हम लोग करते हैं। देखिए, अगर हम लोग बात करेंगे बजट एंड राजकोषीय नीति से संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट, तो सबसे पहले हम लोग को ये जानना चाहिए कि what is budget, है ना, बजट क्या है और Fiscal Policy क्या है। तो देखिए, आप सभी जानते हैं कि अगर हम बात करेंगे बजट को, तो बजट सरकार का सर्व प्रमुख वित्तीय दस्तावेज है। इन द सेंस कि जो आपका बजट है वह सरकार यानी गवर्नमेंट का सर्वप्रमुख वित्तीय दस्तावेज है, जो आगामी वित्तीय वर्ष के लिए, जो आने वाले साल है, जो आने वाले समय है, जो आने वाले दिन है, वह आगामी वित्तीय वर्ष के लिए सरकार के आय और व्यय, सरकार का जो इनकम है और सरकार का जो खर्च है, है ना। तो यहाँ से ये पता चलता है कि बजट सरकार का सर्वप्रमुख वित्तीय दस्तावेज है जो आगामी वित्तीय वर्ष के लिए, जो आने वाला, अ, साल के लिए सरकार के आय और व्यय, सरकार का जो खर्च होगा, जो इनकम होगा, एवं साथ ही साथ आर्थिक दृष्टिकोण से, जो इकोनॉमिकल दृष्टिकोण से, दृष्टिकोण को प्रस्तुत करता है। बिल्कुल सही बात है, प्रस्तुत करता है। तो आप समझ गए होंगे बजट एंड राजकोषीय नीति से संबंधित कि बजट सरकार का सर्वप्रमुख वित्तीय दस्तावेज है जो आगामी वित्तीय वर्ष के लिए, जो आने वाला जो वित्तीय वर्ष है, आने वाला जो साल है, उसके लिए सरकार के आय और व्यय, जो सरकार का इनकम है और साथ ही साथ जो व्यय है, जो खर्चा है, जो इनकम है, इन आर्थिक दृष्टिकोण को प्रस्तुत करता है, ठीक है ना। अगर सबसे पहले हम बात करेंगे बजट किस प्रकार का पत्र है, यहाँ से प्रश्न पूछे गए हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो बजट जो है इंस्ट्रूमेंट, वह एक प्रकार का सरकारी की राजकोषीय नीति का है, है ना। तो याद रखेंगे, बजट पूछ देगा कि बजट किस प्रकार का पत्र है, तो आप बोलेंगे सरकारी की राजकोषीय नीति का पत्र है। बिल्कुल सही बात है ना, राइट, यस। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे तो बजट, भारतीय बजट का जो प्रणेता यानी हम कह सकते हैं father of budget in India, है ना, father of budget in India किसे माना जाता है? तो बजट का जो पितामह यानी फादर ऑफ बजट किसे माना जाता है, तो जेम्स विल्सन। जैसे आप सभी जानते हैं चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का पिता माना जाता है, उसी तरह सिंपल सी बात है, भारतीय बजट का जो फादर है वह माना जाता है जेम्स विल्सन को, ठीक है ना। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे तो भारत में, भारत का जो प्रथम बजट है वह कब प्रस्तुत किया गया था, तो यह सवाल पूछा गया है और आप समझ सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट है कि भारत का जो प्रथम बजट है, यानी प्रथम वाला बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न होते हैं, ठीक है ना। तो भारत का जो प्रथम बजट है वो कब प्रस्तुत किया गया था? तो यह 18 फरवरी 1860 ईस्वी में, है ना, 18 फरवरी 1860 ईस्वी में यह प्रस्तुत किया गया था। तो याद रखेंगे 1860 और 18 फरवरी, ठीक है ना। ओके, नेक्स्ट है, अगर हम बात करेंगे तो भारतीय संविधान सरकार को किस अनुच्छेद के अंतर्गत सार्वजनिक बजट बनाने का अधिकारिता प्रदान करती है? तो जो भारतीय संविधान के अंतर्गत अगर हम बात करेंगे तो जो अनुच्छेद आपका 112 है उसके अंतर्गत सार्वजनिक बजट बनाने का जो प्रावधान है, अधिकारिता है, वह प्रदान करती है। तो याद रखेंगे आर्टिकल यानी अनुच्छेद 112 है ना, आर्टिकल 112। नेक्स्ट अगर हम देखेंगे तो स्वतंत्र भारत का प्रथम बजट किसके द्वारा पेश किया गया था? तो स्वतंत्र भारत का अगर हम पहला बजट की बात करेंगे, प्रथम बजट जो पेश किया गया था वह आर के शेषमुख सेठी के द्वारा पेश किया गया था। आर के शेषमुख सेठी के द्वारा पेश किया गया था, तो याद रखेंगे। नेक्स्ट है, भारत में बजट किस तिथि को प्रस्तुत की जाती है? तो आप सभी जानते हैं 1 फरवरी को प्रतिवर्ष। नेक्स्ट है, भारत की प्रथम पूर्णकालीन महिला वित्त मंत्री कौन है? तो वह निर्मला सीतारमन है। नेक्स्ट है, हाल ही के वर्षों में संघीय सरकार के बजट में व्यय की सबसे बड़ी मद कौन सी रही है? तो वह ब्याज भुगतान रही है। नेक्स्ट है, भारत में बजट का राजस्व अनुमान किसके द्वारा तैयार किया जाता है? तो भारत में जो बजट का राज, राजस्व अनुमान है, राजस्व अनुमान है वह जो रेडी किया जाता है, वह जो तैयार किया जाता है, वह किया जाता है वित्त मंत्रालय के द्वारा, क्योंकि वित्त मंत्रालय संबंधित आपका बजट से है तो उन्हीं के द्वारा तैयार किया जाएगा, ठीक है ना, क्लियर सी बात है। नेक्स्ट है, भारत का पहला जो आंतरिक बजट होता है, इंटरसिम इंटरिम जो बजट होता है वो किसने और कब प्रस्तुत किया था? तो मोरारजी देसाई ने प्रस्तुत किए थे। और कब अगर पूछा जा रहा है कि कब किए थे तो याद रखेंगे उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ तिरसठ में, ठीक है ना। नेक्स्ट है, भारत में सार्वजनिक व्यय में योजना योजनात्मक एवं गैर योजनात्मक व्यय के वर्गीकरण को कब समाप्त किया गया? तो यह 2017 से 18 के बजट में समाप्त किया गया, ठीक है ना। नेक्स्ट है, भारत में शून्य आधारित बजट सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किए थे? तो अगर हम बात करेंगे शून्य आधारित बजट का, तो जो शून्य आधारित बजट का अगर जनक की बात करेंगे तो जनक है पीटर ए पायस पायर, है ना। चलिए आगे देख लेते हैं। अभी हम देखते हैं कि जो भारत में है वह शून्य बजट का जो आपका सर्वप्रथम शून्य आधारित बजट है वो सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया था? तो राजीव गांधी ने प्रस्तुत किए थे, याद रखेंगे। कौन है? राजीव गांधी, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे शून्य आधारित बजट से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, जैसे देख लीजिए शून्य आधारित बजट का जो जनक है, जो जनक माने जाते हैं वह है आपका पीटर ए पायर, ठीक है ना। माना जाता है सर्वप्रथम वर्ष 1973 में अमेरिका के जॉर्जिया प्रांत में, कहाँ पे? अमेरिका के जॉर्जिया प्रांत में सर्वप्रथम की बात की जा रही है, अमेरिका के जॉर्जिया प्रांत में ज़ीरो बेस्ड, ज़ीरो बे, बेस्ड जो है आपका बेजरिंट, बजटिंग को अपनाया गया था, ठीक है ना। अब बाद में इसे अमेरिका के संघीय बजट, संघीय बजट जो कि 1979 में भी अपनाया गया था। और भारत में इसे सर्वप्रथम, भारत में इसे सर्वप्रथम उन्नीस सौ सतासी से 1988 के आम बजट में लागू किया गया था। तो याद रखेंगे जो शून्य आधारित बजट है जिसका जनक पहला है इम्पोर्टेंट कि पीटर ए पायर है। इसके साथ सर्वप्रथम वर्ष 1973 में अमेरिका के जॉर्जिया प्रांत में जीरो बेस्ड जो आपका बजटिंग को अपनाया गया था। और बाद में क्या किया कि अमेरिका के संघीय बजट जो कि 1979, 1979 में अपने अपनाया गया और भारत में इसे सर्वप्रथम अगर बात की जा रही है तो उन्नीस सौ सतासी से 88 के आम बजट में लागू किया गया था। चलिए नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे तो और Important Facts है, ठीक है ना। जैसे रेल बजट, यहाँ पे प्रश्न पूछे गए हैं पीसीएस में, ठीक है ना। अगर हम बात करेंगे रेल बजट तो जो रेल, रेल बजट को जो है वो आम बजट के साथ, यानी रेल बजट है जो आम बजट के साथ प्रस्तुत करने का अनुशंसा है वह किस समिति की थी। मेरे कहने का मतलब ये है कि जो रेल बजट है, जो रेल बजट है वह आम बजट में प्रस्तुत करने की जो अनुशंसा है वह किसके द्वारा, किसके द्वारा समिति की, किस समिति के द्वारा की गई थी। तो याद रखेंगे विवेक, विवेक, विवेक देवराई समिति, है ना, विवेक देवराई समिति के द्वारा किया गया था। ये प्रश्न पूछा गया है, आप समझ सकते हैं, इंपॉर्टेंट है। भारत में सर्वाधिक बार बजट पेश करने वाले जो वित्त मंत्री कौन है? तो देखिए अगर भारत में सर्वाधिक बार बजट जो पेश किए हैं वो वित्त मंत्री आपका है मोरारजी देसाई। कौन है बोलिए? मोरारजी देसाई, ठीक है ना। आप बार बार इसे बोलेंगे तो होप है आप कि आप इसे याद कर लेंगे, ठीक है ना। तो मोरारजी देसाई आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट है निष्पादन बजट, निष्पादन जो बजट है यानी परफॉर्मेंस बजट का अवधारणा किस देश से लिया गया है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है, याद रखेंगे, ठीक है ना। भारत में आर्थिक समीक्षा यानी इकोनॉमिक सर्वे को तैयार करने के लिए कौन सा उत्तरदायी है? तो वित्त मंत्री उत्तरदायी है, वित्त मंत्री उत्तरदायी होंगे क्योंकि जो आर्थिक समीक्षा है वो इसे से संबंधित है इकोनॉमिक सर्वे से, तो वित्त मंत्रालय इसका जो उत्तरदायी है। नेक्स्ट है सरकार की आय, व्यय और ऋण तथा कारोबार से संबंधित क्रियाएं राजकोषीय नीति यानी Fiscal Policy कहलाती है, बिल्कुल सही बात है। अब देखिए नेक्स्ट है <clears throat> कि भारत में राजकोषीय नीति को कौन निर्धारित करता है? तो भारत में जो राजकोषीय नीति है उनका जो निर्धारित करता है वो वित्त मंत्रालय करता है, ठीक है ना। नेक्स्ट है राजकोषीय नीति के चार मुख्य पक्ष क्या है? तो जो राजकोषीय नीति के जो, जो चार मुख्य पक्ष है वो है आपका इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। जैसे एक है आपका संसाधन का आवंटन, जो संसाधन है उसके आवंटन, आय का वितरण, आय का वितरण हो गया दो, इसके बाद आर्थिक स्थिरता तीन हो गया, इसके बाद आर्थिक विकास तो चार हो गया ना, तो ये चारों याद रखेंगे, ठीक है ना। नेक्स्ट अगर हम पॉइंट की बात करेंगे तो भारत सरकार के बजट के कुल घाटे में सबसे अधिक योगदान किसका है? तो भारत सरकार के जो कुल घाटे में सबसे अधिक योगदान की बात की जा रही है तो वह है आपका राजकोषीय घाटे का। किसका है? राजकोषीय घाटे का। वर्ष 1920 से 30 के बृहत मंदी को सुधारने के लिए राजकोषीय नीति के उपाय का उपयोग करने का सुझाव किसके द्वारा की गई थी, अ, किया गया था सुझाव? तो वह प्रो जॉन मेनार्ड कीन्स के द्वारा, ठीक है ना, याद रखेंगे। नेक्स्ट है, भारत में दीर्घकालीन राजकोषीय नीति लॉन्ग टर्म Fiscal Policy की घोषणा किसके द्वारा की गई थी? तो वह किया गया था बी पी सिंह के द्वारा। किसके द्वारा? बी पी सिंह के द्वारा। राजकोषीय उत्तरदायित्व एवं बजट प्रबंधन अधिनियम भारत में किस वर्ष पारित किया गया था? तो वर्ष उन्नीस, वर्ष 2003 में पारित किया गया था। केंद्र सरकार के बजट में राजकोषीय घाटे के बड़े भाग को पूर्ति किस मंदी से की जाती है? तो वह घरेलू उधारों से की जाती है। नेक्स्ट है, राजकोषीय उत्तरदायित्व एवं बजट प्रबंधन अधिनियम F R B M act Bharat में कब पारित किया गया? तो वह 2003 में पारित किया गया। नेक्स्ट है, यदि प्राथमिक घाटे में बजट भुगतान को सम्मिलित कर कर लिया जाए तो वह किसके बराबर होता है? तो वह राजकोषीय घाटे के बराबर होता है। ऐसा व्यय जिसके परिणाम स्वरूप अर्थव्यवस्था में पूंजी या संपत्ति का सर्जन नहीं होता है वह क्या कहलाता है? तो राजस्व बजट, ठीक है ना। नेक्स्ट पॉइंट है कि केंद्र सरकार के बजट घाटों के, बजट घाटों का घटना घटना जो है हुआ सही क्रम है इस प्रकार, जैसे राजकोषीय घाटे हैं, <clears throat> इसके बाद फिर आ जाएगा आपका आगम घाटा, फिर प्रारंभिक घाटा, ठीक है ना। निर्विक योजना का उद्देश्य क्या है? तो निर्विक योजना का जो उद्देश्य है वो उच्चतम निर्यात ऋण वितरण का इसका जो मेन पर्पस है वो है, ठीक है ना। राजकोषीय घाटे में से ब्याज भुगतान घटाने पर प्राप्त प्रतिफल को किस घाटे की संज्ञा दी जाती है? तो प्राथमिक घाटे की संज्ञा दी जाती है। किसी वित्तीय वर्ष में जब कुल राजस्व प्राप्ति या कुल राजस्व व्यय से कम हो तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे राजस्व घाटा यानी रेवेन्यू डिफिसिट कहा जाता है। राजस्व घाटे में से पूंजी जो आपका है पर परिसंपत्तियां में सर्जन हेतु अनुदान को घटाने पर क्या प्राप्त होता है? तो प्रभावी राजस्व घाटा प्राप्त होता है। प्रभावी राजस्व घाटा किसके द्वारा प्रस्तुत की जाती है? तो वह आपका लोक लेखा समिति यानी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के द्वारा प्रस्तुत की जाती है। नेक्स्ट है, संसद के बजट से संबंधित प्रक्रिया के विषय में मांग की राशि को घटाकर एक रुपया करने की को नीति कटौती प्रस्ताव यानी पॉलिसी कट प्रपोजल कहा जाता है। नेक्स्ट है, भारत में परिणाम परिणाम परिणामोन्मुख बजट जो आउटकम बजट पहली बार किस वर्ष प्रस्तुत किया गया? तो याद रखेंगे 2005 में प्रस्तुत किया गया था, ठीक है ना, 2005। नेक्स्ट है, वित्तीय वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर से चौहत्तर में पेश किए गए आम बजट को कहा जाता है तो वह कहा जाता है ब्लैक बजट, ठीक है ना, ब्लैक बजट कहा जाता है। नेक्स्ट है, शून्य आधारित बजट को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो वह सूर्यास्त बजट यानी सनसेट बजट के नाम से जाना जाता है, ठीक है ना। जमा बीमा और क्रेडिट गारंटी निगम को जमाकर्ता के लिए जमा राशि बीमा का दायरा बढ़ाकर कितना कर दिया गया? तो पाँच लाख रुपए कर दिया गया है, याद रखेंगे। नेक्स्ट है, वित्त मंत्री किस विधेयक द्वारा नए करों के रोपण, वर्तमान कर ढांचे के सुधार या उसी रूप में अनुमोदित करने का प्रस्ताव रखते हैं? तो वित्त विधेयक द्वारा। विनिर्माण क्षेत्र में नई कंपनियाँ के लिए निगम कर की दर यानी कॉरपोरेट टैक्स रेट को कम करके किस स्तर पर लाने का निर्णय लिया था? तो वह पंद्रह प्रतिशत, ठीक है ना। नेक्स्ट है, वित्तीय वर्ष बजटीय व्यवहारों में उत्पन्न राजकोषीय घाटे को पूर्ति के लिए आंतरिक एवं बाह्य स्रोतों से प्राप्त किए गए ऋण को क्या कहते हैं? तो सार्वजनिक ऋण कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, केंद्रीय बजट 2020-21 के विषय वस्तु किस उद्देश्य पर केंद्रित था? तो जीवन के सरल बनाने यानी इजी ऑफ लिविंग पर था। और जो वित्तीय नेक्स्ट है, नेक्स्ट पॉइंट है कि बजट 2020-21 के अनुसार वर्ष 2014-19 के दौरान भारत के प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कितना रहा? तो वह दो सौ चौरासी बिलियन अमेरिका डॉलर रहा। भारत सरकार द्वारा वर्ष 2020-21 के बजट के दौरान लाभांश वितरण दर यानी डिवाइडेड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स डीडीटी को पूरी तरह से समाप्त कर दिया गया। वर्ष बजट 2020-21 के अनुसार देश में कितना भारतीय धरोहर संरक्षण संस्थाओं यानी इंडियन हेरिटेज कंजर्वेशन इंस्टीट्यूट के विकास का लक्ष्य रखा गया? तो वह पाँच। नेक्स्ट है, वर्ष बजट 2020 में स्वास्थ्य क्षेत्र के लिए कितना राशि आवंटन की गई थी? तो six nine triple zero crore. Next है, राजकोषीय नीति Fiscal Policy का आरंभ किस वर्ष किया माना जाता है? तो वर्ष उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी। वित्तीय वर्ष 2020-21 के केंद्रीय बजट में रक्षा बजट यानी डिफेंस बजट का अंश कितना रखा गया है? तो वह three point three seven crore lakh crore है ना। नेक्स्ट है, जब सरकारी व्यय में वृद्धि करना करण के कारण जो निजी व्यय अथवा निवेश में कमी होती है वो क्या कहते वो क्या कहते हैं? तो उसे क्राउडिंग आउट प्रभाव कहते हैं। किस केंद्रीय बजट में प्रभावी राजस्व घाटा पेश किया गया? तो वह वर्ष 2011-12 के बजट में। नेक्स्ट है, राजकोषीय घाटे की अवधारणा को वर्ष उन्नीस सौ पचासी में सुखमय चक्रवर्ती समिति से प्रस्तुत किया गया है। तो राजकोषीय घाटे की जो अवधारणा है वर्ष उन्नीस सौ पचासी में सुखमय चक्रवर्ती समिति ने प्रस्तुत किया है। नेक्स्ट है, राजकोषीय नीति अपना प्रभाव किन उपायों या उपकरणों के प्रयोग से उत्पन्न करती है? तो बजट, कर, सार्वजनिक व्यय तथा ऋण। नेक्स्ट है, आर्थिक मंदी के दौरान राजकोषीय नीति के अंतर्गत कौन सा उपाय अपनाया जाता है? तो करों में वृद्धि। नेक्स्ट है, वर्ष 2020-21 के के केंद्रीय बजट में राजकोषीय घाटे किस दर पर स्थिर रहा है? तो 3.5 प्रतिशत। नेक्स्ट है, भारत में बजट घाटे को पूरा करने की जो तथर्थ है ट्रेजरी बिल प्रणाली कब समाप्त कर दिया गया? तो 31 मार्च उन्नीस सौ संतानवे को समाप्त कर दिया। एक इंपॉर्टेंट प्रश्न और है कि जॉन मैथाई वर्ष 1950 ईस्वी में भारतीय गणतंत्र का पहला केंद्रीय बजट पेश करने का गौरव प्राप्त किया था और जो राजकोषीय घाटे की अवधारणा वर्ष उन्नीस सौ पचासी में सुखमय चक्रवर्ती समिति ने प्रस्तुत किया। तो आई होप सेशन आपको बहुत अच्छा लगा होगा। Thank you so much everyone. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बने रहे। जय हिंद।